तो चर्चा की शुरुआत विश्लेषण के तौर पर राजीव आपसे कर रही हूँ। राजीव, ऐसा नहीं है कि आज हम चर्चा कर रहे हैं Paper Leak मामले में, इससे पहले भी आपने गंभीरता से इस पर बात की है, News24 ने बात उठाई है, छात्रों का दर्द हमने सुना है, उन्होंने बयां भी किया है। लेकिन ये कब तक, कोई भी तो राज्य अछूता नहीं है जहां पर Paper Leak नहीं हो रहा है, कब तक बच्चों के छात्र, छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ होता रहेगा और सरकारी तमाशबीन बनी रहेंगी?
देखिए विपनेश, पैनल में जो भी आपने पार्टी के प्रवक्ता बैठे हुए हैं, इसमें सियासत की कोई बात नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कोई पार्टी ऐसी नहीं है जिसके द्वारा शासित राज्यों में Paper Leak के मामले सामने नहीं आए हैं। और मैं कहूंगा कि देश की सबसे बड़ी अगर समस्या कोई है तो सबसे बड़ी समस्या यही है कि बेरोजगारी और रोजगार और नौकरी की बात तो छोड़िए, जो भी नौकरी के लिए परीक्षाएं हो रही हैं या किसी तरह की कोई परीक्षाएं हो रही है, वो सारे के सारी परीक्षाओं में सारे प्रदेशों में कोई ना कोई Paper Leak का मामला सामने आ रहा है। और देश के सियासतदानों को इस बात का कतई अंदाजा नहीं है कि हमारी जो तीस फीसदी आबादी है वो तीस साल से जो कम है, वो Paper Leak के मामले में कितनी निराशा, गुस्सा और आक्रोश से भरी हुई है। अब ये किसी दिन बबल, ये अगर गुस्सा उनका फूटा तो बड़ी दिक्कत सियासतदानों को हो जाएगी, क्योंकि इस पर जिस तरह की गंभीरता दिखानी चाहिए, मैं कहूंगा कोई भी सरकार और कोई भी सिस्टम नहीं दे रहा। हम इक्कीसवीं शताब्दी की बात करते हैं, हमने सब कुछ ऑनलाइन कर दिया है, लेकिन ऑनलाइन किसी के साथ धोखाधड़ी हो जाती है तो ये साइबर क्राइम रोकने वाले लोग किस हद तक उसकी मदद करते हैं, ये भी एक बड़ा सवाल है। कोई भी पेपर हो, सारे पेपर कहीं ना कहीं लीक हो रहे हैं। राजस्थान का ताजा मामला है, राजस्थान में चार दिन पहले Paper Leak हुआ, लेकिन मैं आपको बता दूं अरुणाचल प्रदेश में, आसाम में, पश्चिम बंगाल में, उड़ीसा में, झारखंड में, बिहार में, उत्तर प्रदेश में, उत्तराखंड में, कहां ऐसा नहीं है जहां पिछले एक साल में परीक्षाएं हुई हैं और Paper Leak का मामला नहीं हुआ है। जूनियर इंजीनियर की भर्ती की परीक्षा अभी झारखंड में हुई, उसका Paper Leak हो गया। राजस्थान में अध्यापक की हुई, उसका Paper Leak हो गया। जिस गुजरात मॉडल की हम बात करते हैं, पूरा डंका पीटा जाता है, उस गुजरात में भाई अट्ठारह बीस लाख लड़कों ने परीक्षा दी थी, पटवारी परीक्षा की, Paper Leak हो गया और सरकार दोबारा हिम्मत नहीं कर पाई परीक्षा कराने का अभी तक। अभी चुनाव जिस दिन आदर्श चुनाव संहिता लागू हुई, उसके आधे घंटे पहले सरकार की तरफ से घोषणा हुई कि जनवरी में उसका, उस, उसकी परीक्षा होगी। बीस बाईस लाख बच्चे गुजरात में बैठने वाले हैं जनवरी की परीक्षा में।
अब बात ये आती है कि ये सारे जगहों पर Paper Leak हो रहा है। बताया ये जाता है कि एक ही गैंग है और कुछ आ, ऐसी प्रिंटिंग प्रेस है जहां से सारे राज्य सरकारें वहीं से प्रश्न पत्र छपवाती हैं और वहां पर उन लोगों की पैठ है और इसकी वजह से सारे राज्यों के पर्चे लीक हो रहे हैं। आप सोचिए, जो लड़का चार साल, पाँच साल, आठ साल तैयारी करता है, उसका सिलेक्शन ना हो ये तो वो स्वीकार कर सकता है, लेकिन जब वो परीक्षा केंद्र से बाहर निकलता है और उसे पता चलता है कि ये पर्चा लीक हो गया है तो उसके ऊपर क्या बीतती है। सबसे कमाल बात तो योगी सरकार की है। उत्तर प्रदेश में एसआई की परीक्षा हुई, जिन जिन लड़कों ने परीक्षा दी उन्हीं पर लड़कों की शिकायत पर और इनपुट्स के आधार पर उत्तर प्रदेश की पुलिस ने इतने नकलचियों को पकड़ा जिन्होंने तीन मिनट, पांच मिनट, आठ मिनट में पूरा पर्चा हल कर लिया था। वो गिरफ्तार किए गए, वो जेल में डाले गए, लेकिन उस पर भर्ती परीक्षा को रोका नहीं गया। जो लोग सेलेक्ट हुए वो भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ती गई और छात्र जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे थे वो लगातार विरोध प्रदर्शन करने कर रहे थे, सीबीआई जांच का सीबीआई जांच की मांग कर रहे थे। आज तक वो भर्ती परीक्षा आगे बढ़ती जा रही है। मुझे लग रहा है वो दरोगा होके निकल भी गए होंगे उसमें से लोग, लेकिन उस यूपीएसआई परीक्षा में कुछ भी नहीं हुआ। ऐसा केवल उन लड़कों को गिरफ्तार किया गया। और आश्चर्य की बात मैं सोचता हूं कि पुलिस अधीक्षकों ने, एसपीज ने, उत्तर प्रदेश के जिलाधिकारियों ने ऑन रिकॉर्ड ये कहा कि इन लोगों ने परीक्षा में धांधली की है, इनको गिरफ्तार किया गया, उनको जेल भेजा गया। इसके बाद भी उस परीक्षा पर कुछ भी नहीं हुआ। यूपीएसआई के साथ ऐसा हुआ। बहुत सारी परीक्षाओं का मैं आपको राज्य वाइज बता सकता हूं। मैं अभी झारखंड गया था, वहां के कोचिंग इंस्टीट्यूट के लड़के इतने ज्यादा परेशान थे, उनका यह कहना था कि न तो सत्ता पक्ष न विपक्ष कभी भी Paper Leak मामले को कुछ नहीं रहा। और मैं ये मानता हूं कि ये देश की सबसे बड़ी समस्या है और इस ये कैंसर की तरह बढ़ती जा रही है और इसमें केंद्र सरकार, राज्य सरकार, जितने संगठन है, अगर ये जल्दी से जल्दी व्यवस्था दुरुस्त नहीं की गई। आप देखिए पश्चिम बंगाल में पार्थ चटर्जी मंत्री, शिक्षा मंत्री ही जेल में, क्यों? Paper Leak, भर्ती घोटाला। सारी अब सारी जगहों पर भर्तियों में घोटाले की बात सामने आ रही है। और मैं बार-बार आपसे कह रहा हूं, मैं तो जाता रहता हूं, कल भी मैं छात्रों के बीच में था।
जी।
छात्रों को का गुस्सा, उनकी निराशा, उनका आक्रोश इस चीज को लेकर के बहुत बहुत ऊपर तक पहुंच गया है। और अगर ये छात्र कभी आक्रोशित सड़कों पर या कहीं आए तो फिर देश में बड़ी भयावह स्थिति पैदा हो जाएगी। और बार-बार मैं कह रहा हूं, सियासतदान अपनी सियासत हिंदू, मुस्लिम, चीन, पाकिस्तान इस पर चमकाते रहे, लेकिन अगर छात्रों की बात अगर करना नहीं शुरू किया तो ये बहुत दिन नहीं चलेगा। ये जो 28, 25, 23, 24 साल के लड़के हैं, अगर इनको रोजगार मिले ना मिले, लेकिन अगर परीक्षाएं पारदर्शी तरीके से नहीं हुई तो फिर इसका खामियाजा सबको भुगतना पड़ेगा।
बहुत बड़ी बात यहाँ पर राजीव आपने कही है। नए साल में तमाम राज्य सरकारों को, केंद्र सरकार को प्रण लेना होगा कि बच्चों के साथ अब खिलवाड़ ना हो, क्योंकि उनका गुस्सा लगातार बढ़ता जा रहा है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24।